पर the Duchess of Malfi by John Webster. ये Duchess Of Malfi एक ट्रेजेडी है जिसको John Webster ने लिखा है। देखिए शुरू है यहाँ पर, it is a Jacobean revenge tragedy written by English dramatist John Webster in 1612 to 1613। ये Duchess Of Malfi tragedy है, लेकिन ट्रेजेडी में रिवेंज ट्रेजेडी है और किस एरा से बिलोंग करती है तो जैकोबियन एरा से बिलोंग करती है, मतलब ओवरऑल इसको कहेंगे जैकोबियन रिवेंज ट्रेजेडी है। रिटन बाय इंग्लिश ड्रामेटिस्ट, और इसको इंग्लिश ड्रामेटिस्ट John Webster ने लिखा है। 1612 से 1613 के बीच में लिखा है और 1614 ईस्वी को फर्स्ट टाइम इसका परफॉर्मेंस हुआ, यानी कि first performance of the Duchess of Malfi वो क्या है 1614, मतलब 1614। जेनरा, इसका जेनरा क्या है तो इसका जेनरा है रिवेंज ट्रेजेडी, इसका जेनरा है। और लैंग्वेज, ओरिजिनल लैंग्वेज ये किस लैंग्वेज में लिखी गई है तो अर्ली मॉडर्न इंग्लिश लैंग्वेज में लिखी गई है। सेटिंग कहाँ पर सेटिंग है इसकी तो तीन जगह पर इसका सेटिंग प्लेस है, मालफी, रोम और मिलान। जैसे मालफी में Duchess Of Malfi है ना, रोम में इनके भैया, इनके भाई चले जाते थे कार्डिनल और फर्डिनेंड। मिलान, मिलान में ये बाद में एंटोनियो जाता था मिलान में ही। पब्लिश्ड इन 1623, देखिए फर्स्ट टाइम परफॉर्मेंस 1614 ईस्वी में हुआ, लेकिन पब्लिश हुआ 1623 ईस्वी में। In it there is 5 act, इसमें 5 एक्ट हैं। The Duchess Of Malfi में कितने एक्ट हैं? 5 हैं। करेक्टर्स कौन-कौन से करेक्टर हैं तो पहली करेक्टर है the duchess. अब डचेज कौन है तो देखिए the duchess ये एक प्रोटागोनिस्ट हैं और फर्डिनेंड और कार्डिनल की सिस्टर है और lover and wife of Antonio, Antonio की लवर और वाइफ दोनों है। फिर इसके बाद में एंटोनियो कौन है तो Antonio lover and second husband of Duchess, ये डचेज के प्रेमी हैं और डचेज के दूसरे नंबर के पति हैं एंटोनियो जो हैं। फिर इसके बाद में डेलियो, अब डेलियो कौन है? डेलियोज, डेलियो जो है एंटोनियोज फ्रेंड, डेलियो एंटोनियो के फ्रेंड हैं, ये बहुत हेल्प करते हैं एंटोनियो की। बोसोला, ये बोसोला कौन है? Spy employed by cardinal and Ferdinand, cardinal और फर्डिनेंड के द्वारा नियुक्त किया गया एक ये जासूस है, जासूसकार है। Have eye on the Duchess, जिनको ये कहा गया है कि तुम डचेज पर निगरानी रखो, देखो कि डचेज क्या करती क्या नहीं, और पूरी हाल खबर मुझे बताते रहना। इनके भाई लोगों ने मतलब डचेज के भाई लोगों ने इनसे ऐसा कह रखा है। अब यहाँ पर है cardinal. Cardinal the brother of Duchess and Ferdinand. Cardinal जो कि डचेज और फर्डिनेंड का भाई है। फर्डिनेंड कौन है? Twin brother of duchess. अब याद रखना फर्डिनेंड जो हैं डचेज का ट्विन ब्रदर है, ट्विन्स हैं, मतलब ये फर्डिनेंड और डचेज ये दोनों ट्विन्स थे। और वैसे देखा जाए सबसे ज़्यादा प्यार करते थे फर्डिनेंड ही करते थे डचेज से, और नफरत भी इन्हीं सबसे ज़्यादा करते थे। और नेक्स्ट है आपका पेस्करा। अब ये पेस्करा कौन है? एक ये मार्क्विस है पेस्करा। कैरियोला कौन है? Duchess waiting women, women. Duchess की वेटिंग वुमेन है मीन्स डचेज मेड, डचेज की नौकरानी है कैरियोला। एक तरह से फुटमैन की तरह काम करती है, इनके चैम्बर में रहती है डचेज के सारा काम। जूलिया, ये जूलिया कौन है? तो कास्ट्रा, कस्ट, क्या बोलें इसे, कैस्ट्रेसियोज वाइफ, ये कैस्ट्रेसियो की पत्नी है। और कैस्ट्रेसियो साहब एक ओल्ड लॉर्ड हैं, तो उनके पीछे ये जो है, मतलब ये जो है इनसे कार्डिनल से प्रेम संबंध बनाती है, मतलब मिस्ट्रेस है। दो चीज़ है, जूलिया जो है कैस्ट्रेसियोज वाइफ हैं और कार्डिनल की मिस्ट्रेस हैं। और नेक्स्ट है आपका यहाँ मेलास्टेट, ये कौन है? A hanger on at the cardinal's court. ये कार्डिनल की कोर्ट में हैंगर है, हैंगर मीन्स फांसी देने वाला है, मतलब फांसी पर लटकाने वाला है, एक तरह से जल्लाद है। जल्लाद का ही तो काम होता है फांसी पर लटकाना। नेक्स्ट है आपका कैस्ट्रेचियो, कैस्ट्रेसियो क्या बोले यार, कास्ट्रेसियो, कास्ट्रेसियो ये कौन है? एक ओल्ड लॉर्ड हैं। और नेक्स्ट है आपका रोजरिगो, रोडरिगो, रोडरिगो एक कॉर्टियर, रोडरिगो और ग्रिसोलन, सिल्बुओ, सिल्बियो, ये तीनों कोर्टियर हैं। और इसका थीम्स क्या है? तो Duchess Of Malfi का जो थीम्स है वो है love, suffering, death, revenge, class, revenge है, क्लास है और डिसगाइज है, ये इसका थीम्स है। अब यहाँ नेक्स्ट है the Duchess of Malfi, the Duchess of Malfi tells the story of spirited duchess. ये देखिए Duchess Of Malfi जो है ये डचेज की कहानी को बताता है जो कि विडो है, एंड हर लव और उसके प्रेम संबंध को, for her trustworthy steward Antonio, और उसका प्रेम संबंध को जो कि उसके ही स्टेवर्ड, स्टेवर्ड का मतलब होता है खजांची, एक तरह से पैसे का जो, जैसे कोर्ट में जो पैसे वगैरह वाला काम करता है, पैसे को देख रेख का खजांची, तो उसको डचेज को अपने खजांची एंटोनियो से ही प्यार हो जाता है, तो उसी के बारे में कहानी है।
The Mary secretly, और यहाँ पर डचेज जो है चुपके से सीक्रेटली रूप से शादी कर लेती है। Despite of opposition of her two brothers Ferdinand, जो कि duke of Calabria, and the cardinal. अपने दोनों भाई, एक तो फर्डिनेंड था जो कि ड्यूक ऑफ कैलाब्रिया था, कैलाब्रिया का ड्यूक है, एंड कार्डिनल और कार्डिनल, इन दोनों भाइयों के मना करने के बावजूद भी ये डचेज चुपके से शादी कर लेती है। फिर क्या होता है, although she bears three children, यद्यपि इसको डचेज को तीन चिल्ड्रन होते हैं, तीन बच्चे होते हैं। She refuses to name the father, लेकिन किसी को ये नहीं पता चलता है कि इन बच्चों के बाप कौन है, पिता कौन है। मतलब इन्होंने इवन बच्चों को भी नहीं बताया था कि ये चीज़ है। इवेंचुअली बेट्रॉयड बाय बोसोला, और अल्टीमेटली क्या होता है, बोसोला ने इसको धोखा दिया था। आ स्पाई डचेज, जो कि स्पाई का डचेज को एक निगरानी रख रहा था डचेज पर, उस बसोला ने इसको धोखा दिया था। And her family flee but are intercepted, Antonio's and oldest child a boy escape. इसकी फैमिली यानी कि इसकी फैमिली में केवल एंटोनियो और सबसे बड़ा वाला बच्चा ही क्या हुआ था, मतलब बचा था, और बाकी सारी की सारी फैमिली यहीं पर मारी गई थी इस बोसोला के वजह से। Ferdinand orders Bosola to strangle the Duchess. Ferdinand ने बोसोला को ये आर्डर दिया था कि तुम जाओ डचेज को मार दो, हर टू यंगर चिल्ड्रन, उसके दो छोटे छोटे बच्चों को भी मार दो, एंड हर मैड और उसकी नौकरानी कैरियोला को भी मार दो, and then goes mad with guilt. और जब ये सारा हो गया था तो फर्डिनेंड खुद ही जो है गिल्ट के वजह से पागल हो गया था। In typical fashion for revenge tragedy, और रिवेंज ट्रेजिडी के जो टिपिकल फैशन है उसमें देखें तो final act is one of carnage, ये जो फाइनल एक्ट है एक कॉर्नेज में से एक है, या कॉर्नेज, यहाँ पर the final act is one of carnage, मतलब फाइनल एक्ट एक तरह से नरसंहार टाइप है, मतलब इसमें सब लोग एक दूसरे का कत्ल करते हैं आपस में ही। फिर यहाँ पर देखिए ऑल, ऑल आर किल्ड, सारे लोग मारे जाते हैं, except for the eldest son of the Duchess and Antonio, केवल इनके बड़े बच्चे को छोड़कर, सबसे बड़े वाले बेटे को छोड़कर बाकी सारे लोग मारे जाते हैं। Who is named ruler of Malfi, और इनका जो लड़का, जो सबसे बड़ा लड़का जो बचा रहता है वही मालफी का शासक होता है, मतलब मालफी का शासक होता है। Webster's Duchess of Malfi is often regarded as the last great tragedy of the Elizabethan and Jacobean eras, second only to William Shakespeare. देखिए वेबस्टर की ये जो Dutchess Of Malfi है इसको एलिजाबेथन और जैकोबियन एरा की ट्रेजेडी में से एक लास्ट ग्रेट ट्रेजेडी के रूप में माना जाता है, है ना। शेक्सपियर के बाद में इन्हीं की ट्रेजेडी को एक बहुत अच्छी ट्रेजेडी माना जाता है, क्योंकि इसमें अच्छा खासा ट्रेजेडी है, सब एक दूसरे को कत्ल करते हैं जैसे हैमलेट में होता है, सेम उसी तरह से ये भी कम नहीं है। There is no evidence that Webster had read or seen the play the Spanish dramatist Lope de Vega had written about the Duchess. इसका कोई एविडेंस नहीं है कि वेबस्टर ने स्पेनिश के ड्रामेटिस्ट को पढ़ा था या स्पेनिश के ड्रामेटिस्ट को के प्ले को देखा था, इसका कोई रिकॉर्ड नहीं मिलता है, क्योंकि कुछ लोग ऐसा भी मानते हैं कि कहीं ना कहीं ये स्पेनिश ट्रेजेडी के बारे में पढ़े होंगे या शेक्सपियर के ट्रेजेडी के बारे में पढ़े होंगे और उन्हीं से इस तरह से इतनी अच्छा, इतनी अच्छी ट्रेजेडी लिख पाए। Webster's style is reliant on dense symbolic imagery. ये वेबस्टर की जो स्टाइल है ये रिलायंट टाइप की है, जो कि एक डेंस सिंबॉलिक इमेजरी पर बेस्ड है। वैसे भी ये नौ, अ, फिक्शन टाइप है और फिक्शन में कोई चीज़ें सही तो होती नहीं, सब इमेजिनेशन पर ही होता है। The Duchess by far the strongest character in the play. जैसे ये करें प्ले में एक स्ट्रॉन्गेस्ट कैरेक्टर की बात किया जाए तो डचेज है। Is a passionate noble woman who rejects her brother's demands for the sake of love, जो कि प्यार के खातिर अपने भाई को भी, अपने भाई के बातों को भी क्या कर देती है, मतलब रिजेक्ट कर देती है, इतना ज़्यादा पैसियोनेट है। तो डचेज एक बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट कैरेक्टर है। अनब्रोकन बाई क्रूएल ट्रीटमेंट, और यहाँ तक कि जब उसके भाई लोग उसके साथ बहुत ज़्यादा क्रूएल ट्रीटमेंट करते थे, भूत जैसे पुतला वगैरह छोड़ देते थे, पागल को उनके पास छोड़ देते थे, she proclaims before her death, लेकिन वो अपने डेथ के सामने यही वो प्रोक्लेम करती थी जब उसके डेथ के पहले उसने यही बोला था, I am Duchess of Malfi still, मैं अभी भी डचेज की माल्फी हूँ। सॉरी उल्टा कर दिया, माल्फे बा, मैं अभी भी माल्फी की डचेज हूँ, ये रहेगा। मतलब लास्ट में इन्होंने ये बोला था। Summary of the Duchess of Malfi. अब देखिए Duchess Of Malfi की समरी क्या है। Story of a young women, ये जो Duchess Of Malfi है एक यंग वुमेन की कहानी है, who is cruelly, uh, persecuted, जिसको निर्दयता, निर्दयता पूर्वक जो है सताया जाता है, परसिक्यूट किया जाता है, एंड किल्ड, और मार भी और इसका कत्ल कर दिया जाता है, because she marriage beneath her rank, क्योंकि उसने अपने से छोटे रैंक वाले व्यक्ति से शादी किया था, मना करने के बावजूद भी। Central figure is a young and beautiful widow. यहाँ पर सेंट्रल फिगर की बात किया जाए तो वो एक यंग और ब्यूटीफुल विडो है। फॉल्स इन लव एंटोनियो, जो कि एंटोनियो के प्यार में पड़ जाती है, मतलब जिसको एंटोनियो से शादी हो, एंटोनियो से प्यार हो जाता है। स्टेवर्ड ऑफ हर हाउस होल्ड, जो कि उसके घर का स्टेवर्ड होता है, खजांची होता है, उससे इसको प्यार हो जाता है। Has returned to court after his long stay in France, है ना। और ये जो है, अ, फ्रांस में एक लंबे समय के बाद रहकर वापस आता है, मतलब वापस आया था और यहाँ कोर्ट में स्टेवर्ड हो गया था, तो इनसे इनको प्यार हो जाता है। That widow secretly marries Antonio. अब ये विधवा एंटोनियो से चुपके से शादी कर लेती है। बट बोसोला सस्पेक्ट्स, लेकिन बोसोला को सस्पेक्ट हो जाता है, बोसोला को डाउट हो जाता है। It soon, जल्द ही डाउट हो जाता है। थिंक्स she is pregnant, और वो सोचती है, वो सोचता है, बोसोला सोचता है कि वो प्रेग्नेंट है, इस बात का उसे सस्पेक्ट हो जाता है। Bosola as Delio, Antonio's friend. Bosola डेनियो, डेलियो के ही समान एंटो, एंटोनियो का फ्रेंड है। साइनिकल माल, मॉल कंटेंट टेल्स हिम, और वो उसको बताता है। Duchess brother cardinal and Ferdinand leave the villain Bosola to act as their spy. अब डचेज के भाई कार्डिनल और फर्डिनेंड बोसोला को यहीं पर छोड़ देते हैं और ये काम सौंप कर जाते हैं to act as their spy, कि वो उनके लिए जासूसी का काम करे। They leave the Malfi to go to Rome, क्योंकि अब वो माल्फी से रोम जा रहे हैं, इसलिए बोसोला को ये काम सौंपते हैं, तुम यहाँ रहो और जासूसी वाला काम करो, बताते रहो मेरी बहन क्या क्या करती है। The brothers warned their sister against a second marriage. अब इनके भाई लोग जो थे ये अपनी बहन को धमकी देते हैं कि दूसरी शादी तो बिल्कुल मत करना, स्पेशली विद लो बर्थ, और ख़ासकर अपने से छोटे वाले लोगों से। लेकिन यही होता है, क्या किया जाए। The time for child birth comes, और ये छुप के शादी कर लेती हैं। और अब यहाँ पर जैसे नौ महीने के बाद का समय जब आता है तो बेबी बर्थ का समय आ जाता है। Duchess is in labour pains, अब डचेज को लेबर पेन्स होता है। All her servants confined to their quarters, और यहाँ पर ये डचेज आज्ञा देती हैं कि जितने भी सर्वेंट हैं वो सारे लोग अपने अपने कमरे में रहें। To keep the whole thing a secret, ताकि सारी चीज़ें सीक्रेट रहें, किसी को पता ना चले। अब दूसरा, suspected Bosola comes to know about the secret of the birth of son. अब ये बोसोला को पहले ही सस्पेक्ट था, तो ये उस बच्चे के जन्म के सीक्रेट को जानने, जानने के लिए यहाँ पर आता है। From a horoscope dropped carelessly by Antonio, और एंटोनियो इसको देख लेता है कि, और इसे कहता है तुम डचेज के चैम्बर के पास क्यों टहल रहे हो, और थोड़ा बाताकानी हो जाता है। तो उसके बाद एंटोनियो जब जाता है तो बोसोला को एंटोनियो से एक होरोस्कोप मिल जाता है, उस बच्चे का होरोस्कोप रहता है उसको मिल जाता है, मतलब एंटोनियो रखा रहता है, गिर जाता है वहाँ पर, तो ये पा जाता है Bosola. Bosola still does not know, Bosola को अभी भी ये बात नहीं मालूम है who is the father of son, कि इस लड़के का बाप कौन है, इस बात का नहीं पता है। हस्बैंड ऑफ द डचेज, यानी कि डचेज का हस्बैंड कौन है, इस चीज़ का पता बोसोला को अभी भी नहीं पता है। Bosola sends this report to the brothers in Rome. अब बोसोला को जो भी जानकारी मिलती है, जानकारी ये मिलती है कि डचेज ने एक बच्चे को जन्म दिया, तो ये जानकारी वो रोम में उनके भाइयों के पास भेज देता है। Ferdinand gets furious, swears vengeance and comes back to Malfi. Ferdinand बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और कसम खाता है कि अब जिसने भी मतलब ये जुर्रत की उसको हम जिंदा नहीं छोड़ेंगे। कम्स बैक टू माल्फी और वापस माल्फी में आ जाता है। Identify of her husband is not known yet to Bosola और टू द ब्रदर्स.
उसके हस्बैंड की पहचान, उसके हस्बैंड की पहचान या उसके हस्बैंड का पता अभी तक ना तो बोसोला को ही पता चल पाया और ना ही उसके भाइयों को पता चल पाया। टू थ्री इयर्स पास्ट, दो तीन साल बीत गए। Duchess gives birth to two more children. दो तीन साल बीत गए, डचेज ने दो बच्चे को और जन्म दिया, मतलब ओवरऑल तीन बच्चे हो गए। Ferdinand comes to know about it. अब फर्डिनेंड तो गुस्सा हो गया और वो इसके बारे में जानने के लिए आया। रशेस टू मालफी, मालफी की तरफ भागते हुए आया, है ना, और goes straight to the bed chamber of the Duchess, और सीधा आया और डचेज के बेड चैम्बर की तरफ सीधा चला गया। इंटर्स बाई यूजिंग, और इंटर किया, कैसे इंटर किया? बाई यूजिंग, यूज करते हुए, by using duplicate key and threatens to kill her husband, मतलब डुप्लीकेट चाबी का यूज करते हुए कमरे के अंदर घुस गया और डचेज को धमकी दिया, डचेज के को धमकी दिया कि मैं तुम्हारे हस्बैंड को मार दूंगा। Ferdinand leaves after giving her a dagger, और फर्डिनेंड अब उसे एक तलवार देकर, मतलब एक डैगर देकर वापस चला आता है और ये कहता है शुड किल हिमसेल्फ, कि तुम शुड किल हरसेल्फ, कि तुम अब अपने आप को मार लो, मैं जा रहा हूँ और जब आऊँगा तुम अपने आप को मार लेना, मतलब ऐसा धमकी देकर आता। देन तभी Duchess diminished Antonio from stewardship misappropriation. तभी डचेज जो है, डचेज को स-, अ, डर लगता है कि कहीं एंटोनियो को मेरे भाई लोग मार ना दें, इसलिए डचेज एंटोनियो को उस स्टेवर्डशिप से डिमिनिश कर देती है, ये कहते हुए कि इसने इसमें घपला किया है। Bosola praises Antonio's good qualities. अब बोसोला एंटोनियो की अच्छी क्वालिटीज़ की प्रशंसा करता है। Duchess believing Bosola to be a friend. अब डचेज ये विश्वास कर लेती है कि बोसोला बड़ा अच्छा है, तो बोसोला को एक फ्रेंड की तरफ, एक फ्रेंड की तरह विश्वास करते हुए reveals secret of her marriage to him, वो अपनी शादी के बारे में पूरी सीक्रेट इसको बता देता है बोसोला को। Bosola duly conveys, uh, this information to the Ferdinand. अब बोसोला जल्दी ही, जल्द से जल्द इन सारी इंफॉर्मेशन को फर्डिनेंड के पास भेज देता है। Bosola gives her so called friendly advice. Bosola इसे एक फ्रेंडली एडवाइस देता है डचेज को, go to shrine of Loreto, कि तुम श्राइन ऑफ लोरेटो में चले जाओ, चली जाओ, तुम श्राइन ऑफ लोरेटो में चली जाओ। वेयर शी मीट्स एंटोनियो, जहाँ पर तुम एंटोनियो से मिल सकती हो। This proves to be her last meeting with her husband, और ये मिलना डचेज के लिए उसके हस्बैंड से एक आखिरी मीटिंग होगी, अंतिम मीटिंग होगी।
Cardinal exercises his influence with pope. अब कार्डिनल पोप को जो है अपने इन्फ्लुएंस में फंसा लेता है and gets Duchess and Antonio banished from Ancona, और उसे इस बात का राजी करवा लेता है कि तुम जो है एंटोनियो और डचेज को एनकोना से देश निकाला कर देना, बाहर निकाल देना, है ना। पहले प्लान था कि एनकोना जाएंगे, दे डिसाइड, अब ये दोनों डिसाइड करते हैं जब ये सब कांड हो गया। Antonio along with eldest son, कि एंटोनियो अपने बड़े भाई के साथ शुड गो टू मिलान, वो अब मिलान जाएगा, एनाकोना एनकोना नहीं जाएगा, और केवल एंटोनियो और उसका बड़ा भाई जाएगा। और डचेज ने कहा कि मैं बाद में आऊँगी, तुम पहले चलो। अब यहाँ पर क्या है, वाइल डचेज इज अरेस्टेड, जबकि अब इसी बीच में एंटोनियो अपने बड़े बे, बर, बड़े बेटे के साथ भाग गया, कहाँ, मिलान भाग गया, और इस बीच में डचेज को गिरफ्तार कर लिया गया and imprisoned in her own palace, और उसको उसकी खुद के महल में बंदी बना लिया गया डचेज को। दे परसिक्यूट, उसे बहुत ज़्यादा परसिक्यूट किया गया। And she submits to her fate with calm courage, और वो जो है करेज के साथ उन सारी चीज़ों को फेस की डचेज ने। The Duchess is subjected to tortured, offered a dead man's hand in the dark, और डचेज को इतना ज़्यादा डचेज पर जुल्म किया गया कि अंधेरे में उसे मरे हुए आदमी का हाथ से उसे टार्चर किया गया। Soon wax figure of her husband and children, और इससे मन नहीं भरा तो उसके हस्बैंड एंटोनियो और उनके बच्चे, इन दोनों का पुतला बनाकर जो है उसके सामने रखा गया। इफ़ दे वर डेड, ऐसे रिप्रेजेंट किया गया कि वे मर गए हैं। Madmen are let loose upon her, और पागलों को उसके ऊपर छोड़ दिया गया। देखो कितना जुल्म हो रहा है, पागलों को इसके ऊपर छोड़ दिया गया। हु टॉक लाउडली, जो ज़ोर ज़ोर से बात करते थे, सिंग गाते थे, डांस बिफोर, नाचते थे, बिफोर एंड अराउंड हर, उसके सामने उसके चारों ओर नाचते थे। इतना सारा जुल्म इसके भाइयों के द्वारा इसके ऊपर किया जा रहा है। कैसा भाई है, बहुत गंदा भाई है। चलो next, the final step is taken by Bosola. अब फाइनल स्टेप बोसोला के द्वारा लिया जाता है। कम्स विद एग्जीक्यूशन एग्जीक्यूशनर्स, बोसोला हत्यारों के साथ आता है। एग्जीक्यूशनर्स का मतलब फांसी देने वालों, जल्लाद के साथ आता है। विद कॉफिन, कफन लेकर आता है। कफन with coffin cords and a bell, मतलब सब पूरी व्यवस्था लेकर आता है। इनका पूरा मारने का प्लान करके आता है। Under Bosola's supervision Duchess her waiting women, और बोसोला के साथ में, बोसोला जो है डचेज के साथ में उसकी वेटिंग वुमेन यानी कि नौकरानी कैरियोला, उसके दो छोटे छोटे बच्चे, इन सबको मार देता है। इतना निर्दयी है। दे वर किल्ड होरिबली, और ये जो है इसको बहुत होरिबली, बहुत जैसे खतरनाक तरीके से मारते हैं। First Bosola asked Duchess to prepare, सबसे पहले बोसोला मारने के पहले कहता है कि मरने के लिए तैयार हो जाओ, अपनी मौत के लिए तैयार हो जाओ। She welcomes death by saying, और डचेज, अ, जो है डचेज क्या करती है, डेथ का वेलकम करती है बाई सेइंग, ये कहते हुए, ये कहते हुए कि it is the best gift her brothers can give her, ये एक बहुत सबसे अच्छा गिफ्ट है जो कि उसके भाइयों के द्वारा उसे दिया जा रहा है, ये बहुत अच्छा गिफ्ट है। रक्षाबंधन का यही रिजल्ट मिला है इनको। आगे देखिए, <laughs> her death brings its own retribution, और उसकी डेथ जो है उसके खुद के रेट्रीब्यूशन, मतलब वो खुद जो है अपने डेथ, अ, एक तरह से रेट्रीब्यूट की थी। फर्डिनेंड फील्ड विद रिपेंटेंस, अब जब इसकी डेथ हो जाती है तो फर्डिनेंड बहुत ज़्यादा इसको पछतावा होता है एंड रिमोर्स, और ये रोता है, चिल्लाता है। And he can not bear the sight of her dead face, और वो अपने सामने उसके डेड फेस के चेहरे को, दृश्य को देख नहीं सकता है। फील्ड विद रिपेंटेंस, ऐसे बहुत ज़्यादा पछतावा से भरा हुआ Ferdinand refuses to reward Bosola, Ferdinand Bosola को इनाम देने से मना कर देता है। फॉर हिज सर्विस, उसकी जो इस सर्विस के लिए, इस सेवा के लिए इनाम देने से मना कर देता है, कहता जाओ मैं नहीं दूंगा। अब बोसोला भैया ये भी गुस्सा गए, कहा हम इतना पाप कर दे तुम्हारे वजह से, तुम हमें इनामें नहीं दोगे। बोसोला बिकम्स मैड, बोसोला पागल हो जाता है, विद रेज, गुस्से में पागल हो जाता है। And decides to have revenge upon two brothers, और डिसाइड करता है कि हम तुम दोनों भाइयों को मार देंगे। Bosola goes to the court of cardinal, Bosola cardinal के कोर्ट में जाता है। Tries to use cardinal's mistress, और इसके लिए वो कार्डिनल की मिस्ट्रेस जिसका नाम है जूलिया, उसका यूज करता है टू गेट इंफॉर्मेशंस कि वो खुद उगलें कि उसने जो है ऐसा किया था, उसने कहा था। But she is poisoned by cardinal, लेकिन कार्डिनल का भी दिमाग शातिर, वो जो है जूलिया को बाइबल के किताब को जो है किताब के पन्ने को किस करा कर और उसमें जहर लगाया था, मरवा देता है, जूलिया भी मर जाती है।
Ferdinand conscience turns him mad. अब फर्डिनेंड जो है ये बहाना बनाता है कि वो पागल हो गया था। Antonio's returns to the cardinal's bed chamber. अब एंटोनियो कार्डिनल के बेड चैम्बर की तरफ वापस आता है। इन डार्क, और अंधेरे में बोसोला स्टेप्स हिम, बोसोला उसे तलवार भोंक देता है। Thinking him to be cardinal, ये सोचते हुए कि वो कार्डिनल है। Then cardinal appears Bosola, तब कार्डिनल जो है बोसोला के सामने अपीयर होता है। स्टेप्स हिम एज वेल, और क्या करता है, बोसोला कार्डिनल को भी चाकू से भोंक देता है, मतलब भोंक देता है और उसकी भी हत्या हो जाती है। अब देखिए क्या है, hearing the cries for help. अब जो है यहाँ पर ये, अ, मतलब हेल्प, हेल्प मतलब शोर शराबा सुनकर फर्डिनेंड अपीयर्स, फर्डिनेंड भी आ जाता है। स्टेप्स बोसोला, अब फर्डिनेंड बोसोला को मार देता है। एंड इन टर्न्स स्टेप्स फर्डिनेंड, और क्या होता है, फर्डिनेंड मतलब बोसोला फर्डिनेंड को मार देता है, चाकू भोंक देता है, और फर्डिनेंड जो है बोसोला को मार देता है। सब एक दूसरे को मार दिए, खत्म। इन दिस वे, इस प्रकार से Bosola destroys the whole family. Bosola ने पूरी फैमिली को डिस्ट्रॉय किया था, मतलब बोसोला की वजह से हुआ। एंड डिस्ट्रॉयड हिमसेल्फ, और ये खुद भी डिस्ट्रॉय हो गया, मतलब इसको चाकू भोंका था कार्डिनल ने, थोड़ी सी जान थी। Only the eldest son of duchess survives, केवल जो है डचेज का सबसे बड़ा वाला बेटा ही सर्वाइव किया है, करता है। इनहेरिट्स स्टेट ऑफ माल्फी, और जो कि माल्फी के स्टेट को इनहेरिट करेगा। There is no poetic justice for the innocent and virtuous duchess. यहाँ पर इनोसेंट और वर्चुअस डचेज के लिए कोई पोएटिक जस्टिस नहीं है। ये फॉल्ट विलियम शेक्सपियर के भी प्लेज में है, यहाँ भी फॉल्ट है। Antonio and their two children also suffer and are destroyed. Antonio और उनके दो छोटे छोटे बच्चे वो भी दुख पीड़ा कष्ट को सहे और उनकी भी हत्या कर दी जाती है। बट लेकिन there is partial justice, the wicked do not prosper and are destroyed in the end. लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा पार्शियल जस्टिस हुआ है कि जो दुष्ट लोग होते हैं वो प्रॉस्पर नहीं कर, कर सकते हैं और फाइनली इनकी भी डेथ होनी फिक्स है और इनकी भी डेथ हो जाती है। इनका थीम्स क्या है यहाँ पर, लव है, सफरिंग तो भर भर के है एकदम, डेथ है एकदम लास्ट में खून कत्ल होता है, रिवेंज है, क्लास है, डिस्गाइज आदि। बस ये हो गया आपका कंप्लीट।